मनू अभी तुम कहाँ परो? ए भगवान, अब कौन सी भाषा में बताऊं तुम्हें? जिस भाषा में समझती हुँ ना, उसी में बताऊं अरे मैं जेल के गेट के सामने खड़ा हूँ साड़े दस बजे आई जी साब से अपॉइंट्मेंट है अभी 15 मिनिट बागी है वैसे तुम अभी कहाँ पर हो? इस बैंगलोर की ट्राफिक के बारे में तुम उसे जादा जानते हो ना मनू मैं भी ओन दे वे हूँ अच्छा तुमारे भाई का नाम क्या है? सचीदानन सर सचीदानन जिस गुना में कैद है ऐसे बहुत सारे लोग यहाँ पर कैद है करना टक के हर जेल में ऐसे लोग भरे पड़े है अगर आप इसी चुड़ाना चाहते हो तो इसके लिए बहुत सारे प्रोसेस फॉलो करने पड़ेंगे सरकार के पस बहुत पैसा है 90 क्या 900 लोगों को जेल में रख सकते हैं पर मैं अपने भाई को जेल में नहीं रहने दूँगा तोड़ा धीरे सुनो, अब हमें DTP सापसे अपॉंट्मेंट लेना चाहिए मंगलापुरम जेल वॉर्डन की रिपोर्ट बहुत फेवरिबल है ये मैं रेकमेंड करके गवर्मेंट को भेजूंगा सर, इससे पहले जो यहां बैठते थे वो DGP भी यही बोलते थे और फिर जब लिस्ट आएगा सिर्फ मेरे भाई का नाम नहीं रहेगा तो फिर गवर्मेंट के साइड से कुछ तो आएगा मेरे जन्म होने से पहले ही जेल गया था मेरा भाई इस साल में 24 साल का हो गया हूँ भाई की डबल लाइफ टाइम सजा भी पूरी हो गए तो इस बार क्या प्रॉब्लम है सर? वेल, आप लोग हो मिनिस्टर से मिलकर एक कंप्लेंट दे दीजे हलो, कहा हो तुम? सौरी यार, दीदी ने गुड़ो को स्कूल से पिक करने के लिए बोला था इसको घर पे ड्रॉप करके आती हूँ इतने में तो मिनिस्टर साब यहां से निकल जाएंगे तो इसको भी साथ में लेकर आजाती हूँ, ओके? ठीके, ठीके, जल्दी आओ यह फाइल दे देना गुड़ इवनिंग अंकल गुड़ इवनिंग ओहो, इस बर पप्पो को भी मिलवाने लाए हो बस पहचान नहीं करवाना चाहता इसे भी तो पता चले कि दुनिया किस रंग की है तुम्हारी बात से ही पता चल गया कि काम नहीं होने वाला है, भैट जाओ यह रिक्वेस्ट लेटर है अंकल अगर आप एक बार कह देंगे तो मिनिस्टर साब आपकी बात को टालेंगे नहीं वो मेरी भी उतनी ही सुनता है जितना तुम्हारी सुनेगा मिनिस्टर थोड़ी रिष्टदार है अब फाइल में आगे पहुचा देता हूँ लेकिन कोई उम्मीद मत रखना चलो तुम लोग कई सालों से यहां आते जाते हो इसलिए मैं खुला बता रहा हूँ इंटेलिजन्स रिपोर्ट तुम्हारे भाई के अगेंस्ट है यह तो अन्द्या है सर तुम्हारे भाई को बाहर छोड़ना खातरनाक है दाट्स दि इंटेलिजन्स रिपोर्ट चली भाई एक्सक्यूज मी चली अब सिर्फ एक ही आदमी तुम्हारी साहता कर सकता है एडविन मोजिस ये लो इस नंबर पे बात कर लेना गुड मॉर्निंग साहिब सर ये सेंटर से सचिदा नंद के लिए लेटर आया है मुझे ग्राउंड में थोड़ा काम है उसके बाद आके मिलने के लिए को ओके साहिए जाह क्या है मैंने क्या किया है भाई मुझे क्यू मार रहे हो आखिर मुझे से गल्ती क्या हुई तो तुने कुछ नहीं किया बेटा सुवर कहीं कि लो समझा है हाई हुआ हुआ इदर आ मुझ से पंगा हुआ हुआ सूर कहीं के तू और मैं हम दोनों यहां पर सजा काटने आये हैं अगर तुने दुबारा इसके उपर हाथ उठाया तो तुझे काट के फेक दूंबा सूर कहीं के वट हैपन सची क्या मैटर चल रहा है आओ इस बार रिहाई के लिस्ट में तुमारा नाम भी है कॉंग्रेचुलेशन्स ये लो तुमारे भाई की चिठ्ठी मेरे प्यारे भाई इस बार एक गुड निउस है आपका रिलीजिंग ओडर मिनिश्टर ने साइन कर दिया है मुझे पूरा यकीन ता भाई कि एक नाएक दिन आपको इंसाफ जरूर मिलेगा और देखिए सिर्फ मैं ही नहीं पूरा घर बहुत खुश है आपके आने की खुशी धूम धाम से मनाई जाएगी बाकी सब मिलकर बात करेंगे इस स्वतंत्रता दिवस मैं जेल के भार आपका वेट करूँगा अपना ख्याल रखिए आपका छोटा भाई मनौ फोटो मत खिच्वाओं वर्ना मोहरत निकल जाएगा मनदप में नहीं पहुच पाएंगे तू ऐसे खुश हो रहा है जैसे शादी तेरी खुद की हो रही है बले ही शादी मेरी नहीं हो रही है लेकिन मैंने पिता जी को शादी के लिए मनाया है वर्ना यह शादी कभी नहीं होती सचितानन बेटा मेरे जमाने के सारे लोग तो पर लोग जा चुके हैं नहीं तो किसी दोस्त की पोती से तेरी शाधी करवा देता मैं आप क्यों मेरे पोते की शादी कराना चाहते हो अभी तो यह अपनी नई मा के आने की खुशी में है पापा आप मेक अप नहीं करवाएंगे क्या नहीं बेटा तूने जो मेरा गेट अप बनाए वही काफी है एक डोर से वाद के रखा है भाई मेरे तूने ही हम सब को हाँ बारश ये प्यार की बारश यो हम पे है भूलेंगे कैसे उसको आके फिर मिल जा हमको तेरी यादे अनुमोल बाते अनुमोल सुनना चाहों फिर भगबोल खाब हमने जो संग तेरी देखी भाईया खाब वो पूरे करो बहुत हुआ ये चिर्ठी का नाता आ रहे हो वापस ये वादा करो तू ही सबसे प्यारा है मेरा दुलारा है रूठो ना कुछ तो कहो दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग संग हो तू ही सबसे प्यारा है मेरा दुलारा है रूठो ना कुछ तो कहो दिल मेरा धड़के है बस तेरे संग से ही ऐसे ही संग संग हो सोने के तार का पेंज राए चमक इसकी तुम ही तो मौसम ऐसे ही बदलता रहेगा जान लो ओ जान लो जुम उठा दिन मेरा संग तेरे जिने का बदला धंग मेरे पास बुलाती है कोई मिठी दुल ये सुनत लो हां सुनत लो छटा अंदेरा है खुशियों का पहरा है साथ कुम जो हो दढका है दिल नजरना लग जाए भड़कने दिल की खुशरों तू कौन होती मुझे रखने वाली मुझे गुंडा साबित कर दिया मुझे बागल खाले भेज़के मसे डिवोर्स ले लिया और अब शादी करके मसे ले रही है मेतचेसं डने चाल अब खालते हूं? कुछल शूया से हाँ परिकर यह इतना मार खा रहा है फिर रोग यो नहीं रहा है कुछ समझ मैंने यहारा है इसमें मलम लगाया होगा और मुझ नहीं रहा है यह मार इसके लिए कुछ नहीं है अपनी मा के पहले पती को मारकर अंदर अधर अधर है किया हम तर चाहिला दिलिंदर मारने का फाइदा यह चल जए जड़ में कि अ है कि कि अ है तो कि फिर खड़ा कि युवे ए छुबकर इसकी धाली में और खाना डाल दे नेता मत बन क्या भाई मैंने सुना कि तुने किसी का खून किया है किसी और का गुना अपने सर पे ले लिया है, है ना नहीं, मैंने ही खून किया है हाँ रहो, तो ही सबसे प्यारा है, मेरा दुलारा है, उतना कुछ तो पहो, दिल मेरा धड़के ह्वास, तेरे संक से ही, ऐसे ही संद संग रहो खान और घनी को वाडन पकड़ कर ले गया है, मैं माल लेता हूं, सब कुछ मैंने किया है, इतना दोस्ट है, तेरी तरी हिमत, तेरे गाम के पीछ में आता है, हाँ कुछ मैंने कर दिल में गाम कुछained When the accused are both young, this court cannot take lightly the crime they have committed considering that the crime took place within the confines of a juvenile home and the victim is his k AIW the accused do not deserve any degree of leniency especially the prime accused Sachidan Nandan at the time of the crime he had turned an adult by then this court orders that the prime accused Sachidan Nandan be sent to the Central Jail to serve out a double life sentence कर दो दो कर दो कि अजया रहा है झाल झाल अंधेरे में क्या किता पड़ रहा है लाइड नहीं चालू कर सकता अंधेरा का भुवा पता ही नहीं चला अरे सचीदानन को अंधेरे अंधेरे में भी दिखाई देता है केरियोन हुआ हुआ हा मेरा भाई कितना सुन्दर है कैसे कोई इतने दिन तक इसे जेल में बंद रख सकता है आव अरे आपको बता है पावर शो और प्रिजन ब्रेक जैसी अमेरिकन टीवी सीरीज है उसमें जो स्टोरी चलती है वो बिलकुल आपके जिन्दगी की स्टोरी से मैच करती है अगर इस बार भी आपको नहीं छोड़ते ना तो मैं भी वैसा ही कुछ करता आईए बैठिये मैंने आपसे कहा था ना आप जब भी घर वापस आएंगे आपका धूमधाम से स्वागत करेंगे आपके आने के बाद ही विश्ण बाई शादी करेंगे लड़की भी उनके साथ डॉक्टर है नाम है वंदना बाई ने जिद लगा के रिखे थी कि आपके आने के बाद ही शादी करेंगे अब आप आ गए हैं तो शादी भी हो जाएगी सची बाई परेकर खान गनी मैंने तो पहले ही बोला था बाई अपन को देखते ही पैचान लेंगे कैसे नहीं पैचानते हम तिनों साथ आया ना इसलिए पैचाने यह क्या बग रहा है? हमक्या हमेशा साथ में रहतें हम तीनों बचपन से साथ में इसमें नहा क्या है? मनू यह है परिकर खान गनी हम सब लोग except बाल सुधार क्रह में थे मेरा छोटा भाई मनू है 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 हलो यहां मुझे झालने के लिए आया है सच्छी भाई एक मिनिट हाँ अभी आए अभी क्या आप अपने घर रहने के लिए जाएंगे और कहां जाओंगा मैं सच्छी भाई अपन के वास्ते एक काम आया है कहां पर बैंगलोर में माँजे आपन के लिए बहुत अच्छा उफर आया भाई मंबाई का कोई ड्रग डिलर है नाम है एडविन मोझेस बैंगलोर में ड्रग की डिलिंग भही करता है करोडों का दंदा है अपना भी फाइदा होगा फिफ्टी-फिफ्टी मैं अभी अभी तो बाहर निकलाओ तुम तुम सम बिलकर मुझे दुबारा अंदर भिजना चाहते हो ज्यादा दिन की बात नहीं है थोड़ा पैसा कमाने के बाद आपन धंदा छोड़ देंगे हां पैसा अपन किसी दूसरे देश में इन्वेस्ट कर देंगे फिर वहीं सेट हो जाएंगे हां जैसे विजे मालिया चोकसी निरोमुदी निखिया है वैसे अपन लोग भी करेंगे अभी मैं बस अच्छी जिन्दगी जीने का रास्ता देखूंगा बाद में तुम लोगों को ही बुला लूँगा हमें पता है कि आप हमें नहीं बुलाएंगे फिर भी आप इसे रख लिए ये क्या है ये हमा परा फोन नंबर है कभी जरूरत पढ़ जायतो बिना ठीक से सोचे समझे गलत रास्ता मत चुल ले ना मैं कॉल करूंगा हेलो वो मना करके निकल गया लेकिन उसे कैसे रास्ते पे लाना है मैं अच्छी तरह से जानता हूँ आओ भाया ये बैग भया ये मुझ्जदो अरे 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 बैनना आओ चलो आओ चलो आओ ना कैसे हो भाया विष्णू अर्या विष्णू ये विष्णू बेटा हाजो हुआ सो हुआ आया है घर पेशेर अर दिल की बगियां मैं डर की नहीं है खेर जो हुआ सो हुआ आया है घर पेशेर अर दिल की बगियां मैं डर की नहीं है खेर मेरे आसपास रहना ओ सुनले मेरी मैना ओ तेरे देना सुनी सुनी मेरी है मुडे तुझे देखे बिना नहीं होती मेरी भोर आउं खीची चली जो तु खीचे मेरी डोर मन्नु काहिक को करता है बाते योगी मोर मैं तेरी तु मेरा चारो और हिशा हाँ जो हुआ सो हुआ आया है घर पेशेर अर दिल की बगियां में डर की नहीं है हाँ आसे ना इत्राओ खुद को समझाओ उल्टी बातों से दिल को ना दड़ पाओ हाँ एसे ना इत्राओ खुद को समझाओ उल्टी बातों से दिल को न दड़ पाओ इन होटों पे अटकी कब से नाजर मेरी आजा रे पास आजा कर देना कोही जतन तुझे देखे बिना नहीं होती मेरी भोर आउंखीची चली जो तुखीचे मेरी डोर मन्नु काहे को करता है पात यूही मोर मैं तेरी तु मेरा चारो हिशा इन आखों की भाश्या ये आखे ही समझें तरस्ती निगाहे बस तुझ को ही ढूडे इन आखों की भाश्या ये आखे ही समझें तरस्ती निगाहे बस तुझ को ही ढूडे आँ दीवाने है तेरे सदियों से हम तेरे आजा रे हाँ कहistlesे मिलके रहेंगे सजन तुझे देखे भिना दिल लगता ही नहीं सब कुछ है यहीं बस तेरी कमी एक पल भी जाती है जो तू कही और दिल धड़के है जोरों से करता है शो भाई आप यहाराम केची मैं महमानों को छोड़के आता हूँ भाईया भाईया कहां चले गए सची भाई क्या हुआ भाई कमरे में नहीं है क्या मैं कमरे में खोड़के आया था पता नहीं कहां चले गए मामजी भाईया दिखनी रहे अभी तो बेचारा आया है सोने दो कल मिल ले ना क्या बोल रहे हैं यह भगबान हाँ बेचारा अकेले सो रहा है उसको सोने भी नहीं देते आपको पता भी है वह इस वक्त अपने कमरे में नहीं है चला जा अगर वह ऐसा है तो उसके उपर हमें सक्त नजर रखनी होगी बेचारा अलग दुनिया से छूट कर आया है ना देखने में आया है कि ऐसे लोग ही आत्मात्या करते हैं ओहो भाई बहन दोनों एक ही जैसे हैं वो भी ऐसा ही नाटक करती थी मैं तो बोल रहा हूं कि मामजी प्लीज प्लीज मनू अंदर से कोई आवाज आ रही है यहां सो रहे हैं भाया मैं मनू मनू भाया कि यह क्या भाई यह भी कोई सोनी के जगा है वहां लेटकर मैं सो नहीं पा रहा था मेरी आदत नहीं रही न अच्छा भाया उठिये थैंक यू फो कमिंग दोक्टर हालो डोक्टर सुधाकर रेड़ी हालो और यह इनकी वाइफ नमस्थे नमस्थे भाया सुनो ना भाया मैं राजनी भाया यह मेरी दीदी पलक हाय नमस्थे मैं इनका पापा हूँ कल्यान कुमार यह मेरी दीदी का बेटा पप्पु नमस्थे आप लोग सब यही रहते हैं क्या ओ सौरी शादी में आया होंगे मैं भी शादी में आया हूँ ठीक है फिर मैं चलता हूँ यह ऐसा क्यों बोल रहे थे वो क्या है ना भाई कुछ दिन से बाहार रह रहे थे इसी वज़ा से सची भाई हां भाया हां आप रेडी होए या नहीं सची दनन तरवाजा खोल अब हां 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 आपको इतना पसीना क्यों आ रहा है अंदर बहुत गर्मी हो रहे थे जुट बोल रहा है एसी वाले रूम में फिर तुबारा एसी खराब हो गया होगा है भाई आप चलिए ना पिता जी कबसे पूछ रहे हैं आप लोग जाओ मैं कुछ देर बाद आ जाओंगा है साथ में क्या प्रोब्लम है भीड कम हो जाएगी तो अरम से आ जाओंगा अब ये क्या बकवास कर रहा है भीड कम होगी तो क्या कच्छरा साब करने आएगा भाया ये भीड देखके बड़ा बेटा सच्छिदा नन्दा यारो अ ये लड़की का बाप है प्रताप यहां का डीजीपी है यार वहाँ वेलकम सर, प्लीज कम, मोहन जी, विष्णु को फादर, नाइस मीटिंग यू सर, दिस इस माई सन, सचिदनाथ, और ही इस माई अंकल, विजे कुमार, प्लीज कम सर, क्या भगई अंक्या, सलूट क्यों मार रहे हो, पुलीज ऐफिसर को देख के सलूट मारने का, जेल में सिखाया जाता है, वेज़, कोई जेल नहीं, और तु कोई मुझरिम नहीं, सब के सब यहां पर मिहमान आ रही है, हाँ, हाँ, हाँ. नाइस मीटिंग यू तू इस इस मैं सची दन्यू पिताजी एक गिलास पानी पीलू आपकी परमिशन जाहिए मैं याजाओंगा जल्दी जाओ हे हे हलो सर एक गिलास पानी पी सकते है ओकी सर कुच ऑगधु कि पानी पीने के लिए भी दुसरों से टेस्सक्रवाखे निद्यटे पीते घुटे याज के आते हैं सर, हें मुझे गिलास पानी पीना ह। सर मेरे को सर बोल रहे हैं कि हाँ लगता है अच्छय दिन आं गए यहलो सर पीलो ना है एक गिलास और चाहिए लीजेला सर ये क्या कर रहे पानी के लिए कोई पुछता है क्या प्यास नहीं पुछ रही है चल रख नीचे आये सर पिताजी मुझे अभी कि अभी लगु शंका के लिए जाना होगा कबसे पानी पी रहा है तो निकालना ही पड़ेगा उदर सामने टॉलेट है जा जल्दी ये जेल से आने के बाद हर काम के लिए परमिशन मांगता है जेल ने तो इसे बिगाड के रख दिया है पूल कुछ पूल करें अभी जाओ मैं भी जाओ अरे चाहूना जाओ जाओ आगे जाओ तुम ता निखाल के अभी आशिरवात तो दो कुछ पुलिस में तो नहीं है लेकिन पुलिस वारों से बहुत ही अच्छी जमती है उनकी ऐसा कह सिलती हो एक मिठा अहां बेटी बोलो पापा मैंने उस ऑफिसर को देखा पूरा हौल तो ऑफिसर से भरा पड़ा है तुम किस ऑफिसर की बात कर रही हो बेटी अरे जिसने मुझे पहले बचाया था वो कमांडो ग्रूप वाला ऑफिसर उसे तुमने कहां पर देखा यही पर वो विश मुझे पूरा यकीन है वाला यहां क्या कर रही हो सब ढूंड रहे हैं अच्छा पापा मैं चलती हूं ठीक है चलती चलू अरे कहां रही ती तुम इदर आओ सची अधि यह आवाज कहां से आरी गाराज में से आवाज आ रही है सर सर लगता है गैरेज में कोई है शटल का अंदर गया है चाबी तो मेरे पास है साव बहु निकल के न उसको एक रैपता मारते ना पॉन है निचे संबाल किया उसके हात में हतोड़ाए शयद चल बहार निकल भाईया आप इस वक्त यहां क्या कर रहे हैं मैंने सोचा थोड़ा कारी ठीक कर देता हूँ अब अंधेरे में कौन कार बनाता है बेटा नीचे जाते वक्त तो उजाला था अंधेरा का भूह पता ही नहीं चला ठीक है मैं समझ गया चलो अब यहां से मैंने सोचा कि कार ठीक है मन्नू ले जाओ इसे कमरे चलो भाईया यह यह अब स्पैनर अब फट्टू इस सचिदानन से मैं पहले भी मिल चुकी हूँ मैंने तुम्हें पहले बताया था ना जब मैं उटी में पढ़ती थी एक टेरिस ग्रूप में मुझे अगवा कर लिया था तो फिर एक कमांडो आपरेशन में पुलिस ने मुझे बचाया था उस कमांडो ग्रूप में सचीदानन भी थे ऐसा तो होई नहीं सकता लगता है तुम्हें वहम हुआ है मेरे सची भाई तो जेल में थे वो भी पूरे चौबिस साल सबसे बीचे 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 लाइन कभी नहीं तोड़नी चाहिए जो पहले आया वो पहले खाएगा जो बाद में आया वो पीचे कड़ा रहेगा चलो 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 अशुक क्या बात है ना ये लोग बाहर जाके पढ़के आते ना वहां पे उच नीच बिलकुल नहीं देखी जाती इसलिए लोग बाहर जाते है सोशिलिजम हाई है आपन पता नहीं ये सोशिलिजम कभ सिखेंगे यहां आप लाइन में क्यों खड़े हो जाइए अगा पिकार ने आउं अंधर चलो क्या हुआ चड़ो और छडों आप नूकरों के साथ लाइन लगा के क्यूं खा रहे हैं यहां बैठियो प्रिष्ट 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 प् क्या भाईया, आप स्कूल के स्टुडेंट हो, खड़े ओके गुड मॉनिंग बोल रहे हो, दुबारा खड़े ओके किसी को गुड मॉनिंग मत कहना, ओके? भाईया, राद भर वंदना मुझसे एक बात पर लड़ती रही, जरा वो देना, इसका ये कहना है कि आपने किसी टेरिरिस्ट मिशन पर इसकी जान बचाई है, मुझे बचाने के लिए तो मन्नु आया, मैं किसी को कैसे बचा सकता हूँ, गईतो! क्या हूँ बचाने के लिए, मेरा हो क्या है? अजय बचाने कियो उडगे? एसे अचाना कियो आटगे? ह०्व ह०्व है ह०्व वंदना, यह सब क्या चल रहा है, यह चूट कैसे लगी जानते हो, मुझे बचाते वक्ते नहीं लगी थी, क्यों बहिया, मैं जूट बोल रही हूँ, इन्हें बता दो, यह जूट नहीं बोल रही, वो मैं ही था, मुझे अंधेरे में दिखाई देता है, यह बात जेलर को पता लग गई थी, इसलिए वो हर दिन मेरा इस्तेमाल करने लग गया, हर रात को वो लोग कहीं न कहीं, मुझे ट्रेनिंग पे ले जाया करते थे, मेरे साथ ट्रेनिंग में बहुत सारे कैदी थे, और बहुत सारे कटिन मिशन्स पर हम लोग साथ में गयें, उन्ही सब कटिन मिशन्स की तरह वो मिशन भी था, अंदर सभी के पास हत्यार थे, लेकिन मैं नहीं था, ऐसे होता था वो आपरेशन, अंदर सारे के वो आपरेशन, अंदर सारे के वो आपरेशन, अंदर सारे के वो आपरेशन, और के अंदर सारे के वोिएका से हो पास। कर सृष अंदर स्सक्वित्न, झाल पाल झाल झाल, बाल प्रलन हो.. जुछ सरुकॉद सला खुछ अजय प्रफब एफ जाए लो गज़ एफ एफ लुट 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 अाए लुट लुट जए लुट लुट कई बार मिशन से काफी लोग जिन्दा वापस नहीं आ पाते थे जेलर लिख देता था कि वो लोग फरार हो गए फिर किसी की लाज ढूंड के उन्हें हम लोगों का नाम दे देता था ऐसा ही खेल जेल के अंदर बहुत दिनों तक चलता रहा कोई नहीं पूछता था वैसे भी मुझरिमों की बाहर समाज में जरूरत भी क्या है इसलिए कोई ध्यान भी नहीं देता था ऐसे ही मेरे कितने साल इसी तरीके से बीट काया ट्रेनिंग लेते रहते आदत सी हो गई इतने दिनों तक इस काम के लिए अंदर रखे थे भाईया को बोल रहा था इंटेलिजेंस रिपोर्ट इन सब की तूद देखो भाबी आइम सो स्वारी देविल्स डिर्टी देविल्स इंक्लूदिं यूर डाड आदत स्वारी I think आपको इस बात को मामुली नहीं समझना चाहिए सर इस ग्राफ्ट को एक वार्निंग समझी एडविन मोजिस की तरफ से एडविन मोजिस? मेभी उसके किये हुए हर एक क्राइम स्पॉट पर ऐसे ही निशान पाए जाते हैं सर सौरी विदान्ता सिट आउन हाँ बोले बेटी पापा जेल में आप लोग कैदियों को मरने के लिए मिशन पर भेजते हैं क्या? आखिर तुम्हें ऐसी बगवास बाते कहां से सुन लेती हो वाट ट्रूथ? बिना काम के फोन करके मिरा दिमाग मत खराब करो फोन रखो मैं मीटिंग में हूँ विदान्ता, मैंने तुमसे कहा था वो आदमी ठीक नहीं है सॉरी सर, आखिर कौन है ये? और कौन होगा, सची दाधन ओ, सर के सनी लॉक हा बिग ब्रदर मैंने उसकी पूरी कुंडली निका लिये सर बहुत ही ओबीडियन्ट है वेल बिहेवड जेल में इतने सालों में कोई कंप्लेंट भी नहीं आई इन फाक्ट, ही जितने भी कमांडों हैं सर उसकी स्किल उनसे बेटर है हमारे बहुत सारे रिस्की ओपरेशन्स में उसकी मदद ली गई है तो पूरी सजा हो जाने के बावजूद उसे रिलीज नहीं किया गया सर और फिर उसके यंग ब्रदर ने हायर इंफ्लेंस लगा है इसलिए उसे छोड़ना पड़ा वो बात तो ठीक है अगर उसने ये बाते बाहर बता दी तो डिपार्टमेंट के इमेज का क्या होगा वो बाहर नहीं बताएगा सर फिर वंदर ना को कैशे पता चला वो तो I don't know सर वैसे उसने आपकी बेटी को बचाया भी है इसलिए शायद आपकी बेटी उसे भूल नहीं पाई हो With your permission सर I'll talk to him मैं आपको जुबान देता हूँ कि मुंबई से यहां आके मुझे तीन साल हो गए इसके पहले मैं दिल्ली में था वहाँ एंकाउंटर में कुछ टूरिस्ट क्रिमिनल्स को मारने की वज़ा से मैं निताओं की नजर में आ गया था तो बस दे ट्रांसफर्ड मी What would you like to have, sir? Drug Mafia को फिनिश करने के लिए मुझे यहां पोस्ट किया गया है तीन साल में मुझे पूरे शहर को क्लीन करना है Drug Trafficking में आज तक मैंने किसी को अरेस्ट नहीं किया और जेल में भी नहीं भीजा एंकाउंटर में सब को मार ड़ा इसी को लेकर हर डिपार्टमेंट में मेरे खिलाफ बहुत सारी कंप्लेंज चल रही है But I just don't care Now my problem is something else Drug Mafia strongly वापस आ गए और इन्हें जो कंट्रोल करता है वो है एक Advin Moses उसको आज तक किसी ने नहीं दिखा और उसके लिए काम करने वाले गुंडे, criminals Just normal people उन्हें trap करके अपना काम निकालता है जब वो पकड़े जाते तब उन्हें पता चलता है कि वो ड्रक्स का दंदा कर रहे थे तुम सोच रहे होगे कि ये सब मैं सचिदानंद को क्यों बता रहा हूँ Because Advin Moses को खत्म करने के लिए मुझे सचिदानंद के help की जरूरत है कुछ दिन पहले Advin Moses का एक container में सो गया उसमें drugs भरा हुआ है ये काम किस ने किया ये जानने के लिए उसने criminals बुलाए है सारे के सारे trained criminals है इसी लिए हमें तुम्हारी help चाहिए 24 साल तुमने जेल में बिताये हैं सचिदान्द इस city में जितने भी criminals हैं उन्हें अच्छी तरह जानते होगे तुम्हारे connections को use करके शहर में कौन उसके लिए काम करता है ये जानना आसान होगा जेल में रहते हुए भी तुमने department की बहुत मदद की है इसलिए तुमसे पूछ रहा हूँ सर आपने जैसे पहले कहा अभी मैं जेल में तो नहीं हूँ न तो पोलिस की बात क्यों मानू भला अभी तक मैंने अपनी सारी जिंदगी जेल में बितायी है और उस जिंदगी के बारे मैं अभी याद भी नहीं करना चाहता और ये काम मेरा तो है ही नहीं ओके ओके मैंने तो बस रिक्वेस्ट किया था इस बात को यहीं भूल जाओ सचिदानंद सर सचिदानंद सर जिस मामले को याद नहीं करना चाहते हो उसे अपनी जुबान पर कभी मतलाना जेल में तुम्हारे साथ क्या-क्या हुआ ये बाहर किसी को मत बताना क्योंकि अगर बताओगे तो पुलिस तुम्हें जेल में फिर से डाल देगी और फिर तुम बाहर की दुनिया कभी नहीं देख पाओगे जानता हो सर और ध्यान रखोंगा कौन था भाईया ये में वेदानता आपीएस अंटी नार्कोटिक्स अंड्रक्स प्रिवेंट्टिव स्पेशल ओफिसर बैंगलूर जेल में बंद क्रिमिनल्स की जानकारी के लिए मैंने सचिदानन्द को मिलने के लिए बुलाया था ये आपका छोटा भाई है ना मनु हाई नाइस मीटिंग ये सेम ये यू गाइस केन केरी आओ ओके बाई तेरे इन जियूतों पे पेंट कैसे लगा पता नहीं लग गया होगा आप भी कहां कहां ध्यान देते है उस पे मैं ध्यान नहीं दे रहा हूँ वो पुलिस वाला दे रहा था मैंने देख लिया देख लिया आप देख लो अरे नहीं नहीं मैं इसे देखने नहीं आई हूँ आप अकेले थे ना तो सोचा थोड़ा बात करेंगा बात करेंगे ना इसमें क्या है मेरे लिए जैसे ओपरेशन किया गया था और कहां-कहां पुलिस आपको ले गई थे कौन? पुलिस मुझे अभी कुछ याद नहीं है पिताजी मुझे ढून रहे हो कि चलना चाहिए भाया भाया ये एक मिनट मैं कब से आपको ढून रहे हूँ मैंने आपके बारे में प्रोफेसर से बात की कैदियों के साथ जो मिस्यूज होता है उसकी खिलाफ हम केस फाइल करेंगे सब लोग एक ही रटकियों लगाये हुए मैं कैदी थोड़ी दा हूँ ये तो कैदियों की भलाई के लिए है ना भाया मैंने मनू से भी बात की इस बारे में उसकी भी यही राय है doe मेंट क्याये हम लोग बैठ कर बाते शाइए मुझे भी टॉयलिट जाना है आनेके बात करोऊマネ की बात करों मैं वेट करोगी वेट मत करो मुझे तोड़ा टाइम लगता है कितना टाइम लगेगाता गए किट करोंगी सुनो मैं बाहर जा रही हूं तुम भी चलोगी नहीं मुझे बड़े भाहिया से थोड़ी डीटेल्स कलेक्ट करने हैं आप जाएए बाइ बाइ अरे भाहिया यहां पर पैदल कहां जा रहे हैं अलो मैं बस पास में जा रहा था आप यहीं रुकिये मैं कार पार करके आती हूं हाँ मैं यहीं वेट करता हूं हूओन हुड़र imbalance कि खीए झाल की मैं नहीं यहीं हे दोगा जोचा पहीं है क्या बखवा सीड़ी बनाया है हर जगे पे होल होल ही है दिल करता इसे तूढ ही दू हरी सर यहाँ पे है यह तो तपस्य कर रहे है सौरी गल्ती हो गई तपस्य भंग हो जाएगी हाँ तू अभी सची भाय का यहीं इंतजार कर रही है वो तो बाहर रोड पर घूम रहे थे मैं बोली कार पार करके आती हूँ पता नहीं कहां चले गए हाँ रोड पर हाँ कैसे हो सकता है जब से आप बाहर गई है तपसर सची भाया तो अंदर ट्वालेट में बाहर निकले ही नहीं रजनी हम रोड पर खड़े होकर बात कर रहे थे मैडम साब तो उपर तपस्या कर रहे है कौन सची सर हाँ उपर वो भयंकर तपस्या में लीन है मैडम आप देख लो चलो इस घर में क्या चल रहा है पता ही नहीं चल रहा मैडम इदर जब मैं आया था तब सर तो यही पर बैठे थे तो फिर कहा है मैं क्या जानू कहां चल ले गए उनको तो यही पर छोड़के गया था इदर देखो बड़े साब वहां नीचे बॉक्सिंग कर रहे है क्या चल रहा है आओ देखो मैंने अभी उन्हें बॉक्सिंग करते देखा अचले कहां चल ले गए रुको मैं देखता हूं यहां तो नहीं गए यह सब क्या बाते कर रहे हैं देखो बड़े भाईया अभी भी टॉलेट में अरे कोई और गया होगा है सच्ची सर टेरस पे थे मैंने खुद देखा अरे क्यों दिमाग लगा रहा है पूछ लेते हैं ना सच्ची सर सच्ची सर आप सच में अंदर नहीं है ना सब लोग एक साथ घड़े हो कर यहां क्या चलो देखते हैं भाईया क्या कर रहे हैं दर्वाजा खुलिए ना क्या बात है सब लोग यहां तो कितने देर से बातरूम में था थोड़ी देर तो हुआ तो फिर यह बता वंदना क्यों कह रही थी कि तूने उससे रोड़ पे बात किया हाँ सचा है मैंने बात किया आप फिर टेरेस पे तपस्था करने वाला हाँ मही था और जो बॉक्सिंग कर रहा था हाँ वो भी वो भी मही था भाईया क्या चल रहा था नीचे अब मैं अकेले रहने के लिए घर को जेल तो नहीं बना सकता ना आप ऐसा क्यों बोल रहें भाई इतनी मेहनत करके तो हमने आपको जेल से बाहर निकलवाया है ऐसा सब क्यों सोच रहे हो हम सब आपके लिए बहुत परिशान है भाईया मैं खुद बहुत परिशान हूँ अब मैं ठीक नहीं हो सकता मुझे ऐसे ही जीना होगा किसी का कहा मानना ही मेरी आदत हो गई है मेरी अपनी कोई मर्जी नहीं चाहता हूँ कि मुझे कोई कुछ कहे 24 साल पहले जैसे गया था अब मेरे लिए दुनिया बिल्कुल वैसी नहीं रही सब कुछ बदला बदला नजर आता है कैसे किसी से बात करना है कैसे बरताव करना है कुछ समझ ही नहीं आता इस बात को लेकर क्या किसी ने आपसे कुछ कहा सुनो जेल में जो कुछ भी हुआ है वो बाहर किसी को नहीं बताना है ये बात मुझे वेदानता ने कही है लेकिन यहाँ पर तो सब वही जानना चाहते मैं आपकी बात समझ यह आप एक काम करिए आप भी ये सिटी छोड़ दीजिए और हमारे साथ चलके बैंगलोर सिटी में रही है पिदा जी और भाई से मैं बात कर लूँगा वैसे भी मैं और रजनी कल बैंगलोर वापस जाने ही वाले हैं वहाँ पहुचते ही घर का बंदोबस्त कर लूँगा और आपके लाए कोई बिजनस भी सेट कर दूँगा ये ठीक रहेगा ना हम दोनों मिलकर बैंगलोर सिटी पर राज करेंगे ओके बहिया मैंने क्या बोला था याद है ना बैंगलोर पहुचते ही मैं घर का इंदिजाम कर दूँगा और दो दिन के अंदर अंदर सब कुछ सेट करके मैं आपको लेने आऊँगा ठीक है ना बाबा येस तुम जहां भी रो हमेशा खुश्र हो बेटा मेरे लिए इतना ही काफी है अच्छा मैंने ये फोन खास आपके लिए लिया है इसमें जो बात करोगे सब रिकॉर्ड होगा ये देखे इसे टच करेंगे बस होगे बस आपको बात करनी है और कुछ भी काम करने के लिए किसी की पॉमिशन लेने की जरूरत नहीं है कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप बिंदास मुझे फोन करना मैं सब कुछ सम्हाल लोगा एक बार यूज करने लगोगे तो सीख जाओगे बाई पिता जी बाई पिता समल के जाना बाई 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 भाई या बाई बाई भाई बाई सर आप जैसे मालिक को पाना तो बहुत मुश्किल है आपको देखकर लोगों को सीखना चाहिए आप जैसे अगर सब लोग हो जाए तो दुनिया कितनी सुन्दर हो जाएगी देखो दोबारा फोन बज़ रहा है फोन हाँ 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 हेलो हाँ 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 क्या बात है सर यह आपका फोन है हाँ मेरा फोन हाँ हाँ मनू ने किया है हलो भाईया हाँ आप फोन उठाने में इतना टाइम लगाऊगे तो बहुत देर हो जाएगी फोन मेरे लिए बज़ रहा है पता ही नहीं चला बैने और पहुंच गया नहीं भाईया सिटी के बॉर्डर पर ही हूँ आदे घंटे में पहुंच जाऊंगा पेट्रोल पंपे हूँ ज़र होल करना फोल टैंक भाईया हम लोग पेट्रोल भरा रहे हैं जली जो उतार मनु ये लोग हमारा वीडियो बना रहे है मनु क्या हुआ क्या बात है कुछ नहीं भाईया मैं बात में फोन करता हूँ तुझे सुनाई नहीं दे रहा क्या स्टॉप इट कुछ अई कुछ वाईया रेक़रोड मनु यह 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 हम इसकी अ यह वै क्या हुआ भाया विश्णु अभी मनु का फोन आया था पेट्रोल पंप उसे कोई परिशान कर रहा था थोड़ी सी बात करके फिर काट दिया फिर जब मैंने फोन किया तो उसका फोन आफ आ रहा है लगी नहीं रहा है आप इतना टेंशन की ले रहे हो फोन में तो यह सब होत सब्सक्री रहे तै कभी चार्ज खतम हो जाता है फोन आफ हो जाता है सुनों यहां यह बात नहीं है यह सुनों जऑना वुदियो ऑनृ क्या हुआ क बेल तो बज रही थी, पर किसी ने सुच आफ कर दिया यही मुझे भी लग रहा है, वहाँ कोई प्रॉब्लम हो गई है, हमें खुद जाकर देखना चाहिए कहां जाकर डूढ़ेंगे भाईया वह पेट्रोल वर्म शहर से आधे घंटे की दूरी पर है बस, हमें तुरन जाना चाहिए चले, तुमें काम करो, पापा को फोन करके बता दो पापा, पापा मन्नू और रजनी कार से बैंगलोर के लिए निकले थे, लगता है रास्ते में उनके साथ कुछ हुआ है हम, डरनी के कोई बात नहीं है हम, आएए, होश आने के बाद ही पता चलेगा कि रजनी के साथ क्या हुआ था और कौन लोग मनू को अगवा करके अपने साथ ले गए ओ, ये इन्हेलिंग डिवाइस मनू यूज करता है या रजनी मनू यूज करता है उसको विजिंग की बिमारी है जब वो मेडिसिन डालके इन्हेल करता है तभी वो सांस ले पाता है विच मेडिसिन इस यूजिंग इनिट इट्स अस्तलिन राटो कैप्स ओ, स्पोट से मिला है अटाक के टाइम शाद गिर गया होगा अलो कौन है परिकर कौन सच्चिदानन बोल रहा हूं सच्ची भाई अरे गनी सच्ची भाई सच्ची भाई क्या हो आधी रात को फोन किया तुम लोग कहा हो अभी तुम सब की जरूरत है यू में दे चाट चाट हाट रेट चिक करो गिब मी दाट ये किस ने किया कोई आडिया नहीं लग रहा है मेरे को लगता है मनु के किसी दुश्मन ने किया होगा अगर कोई उसका दुश्मन होता तो रजनी का ये हाल करके मनु को इस तरीके से उठा कर नहीं ले जाता ऐसी बात नहीं है मनु की जिन्दगी उसके लिए कीमती एसे लिए उठा कर ले गया वरना उसे खत्म कर दिया होता ये दोने चीज़े मुझे विश्णू से मिली है इस इनहिलर के बना मनु एक दिन में नहीं रह सकता तो जिसने भी उसे उठाया है उसे ये चीज़े खरीदनी पड़ेंगी इस शेहर में रात में कितनी मेडकल शॉप्स खोली रहती है पता चल सकता है क्या मैं अभी तुरंट पता करता हूm बेडिकल शॉप से इस सेनेलर के साथ इस दवाई को किसने खरीदा पता करूँ ये तो हो जाएगा सची भाई लाओ मुझे दो परिकर इसे मैं अपने गुरूप में शेयर करता हूँ तू भी अपने गुरूप में फैला दे सब को काम पे लगा दे हलो क्या भे इतनी रात को सुनो मुत्तु भाई गनी ने गुरूप में एक फोटो डाली है हाँ इसे तुम भी अपने गुरूप में शेयर कर दो हाँ रात में जितने मिडिकल शॉप खुलते हैं उन सब पे अपने लोगों को नज़र रखने को बोलो हाँ फोटो में जो इनहिलर है और जो दवाई है उसको अगर कोई एक साथ खरीदता है तो उसके बारे में पता करो क्या पर मामला क्या है वो मैं मिल के बताऊंगा सची भाई टेंशन मतलो ये सब हम पर छोड़ दो शहर में हमारे बहुत सारे लड़के पूरी राद भर वो सारे मिडगल शॉपर अपनी नजार रखेंगे क्या रिबॉले सर रहा क्या भे एक रिबॉले सर एक एक आस्टेलिन रोड़काप्स कितना तीन सो कितना तीन सो मुद्टू का फोन है मुद्टू भाई बोलो हलो सुनो एक ही मेडिकल शॉप से दोनो चीजें एक ही आदमी खरीदा पर मेरे आदमी के वहाँ पहुचने से पहले वो घूचु निकल गया हाँ सिसी टीवी केमरे से आदमी मिला है अभी तेरे को बेजा है इंदीरा नगर कोलनी में तेरा नंबर खोली में रहता है मैं नाम है प्रिंस प्रिंज किताया है इसके फोन के वीडियो स्चेक करें हैं अ कि यह दवाई किसके लिए खड़ी थी यह मैं अपने लिए ले रहा थू और का सच बता किदार मनु कौन मनु मैं किसी मनु को नहीं जानता सचिवाई जरा इए देखो जरा इए देखो जर्ण पनु मनु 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 रचुने रचली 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 फिया नही शया जया जै। कि पंगाँ कि नाहर है अगर यह मर गया तो मनु का पता कौन बताएगा भाई अभे नल्ले अभी नहीं बताए तो कहीं का ने रहेगा बाकेगा या और मार खाएगा अगर झाल, झाल, झाल प्रेक्षार प्रेट करें डार प्रेट रखर अजय में जुज करेंग। झायो छिर भुछी पन्ट ए मत लखें उड़ भी भी अ परफसंनेरोत समय क्या स्वंद shining क्यानक्य थाप समय लाफटे लुएे अ डिन नraham कि भेन धुएे लिल ब किन साने है या सक अ, या समय है! अज़ 안रे एतुड़ जो झांट सकता है हैं वह थो जो आह जड़ एक्टारोग जड़ कि अशक घड़ा झार प्रोपाँ प्रोप खड़ करें जब एक झारो श्रपा पंधर खा रहा झारा से नहीं यार पंब बागा है यारे हैं वहारा सकते है झाल, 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 झाल! मानू कहा है? मुझे काम मिला था मैंने बस अपना काम किया इससे ज़्यादा मुझे नहीं पता तो जोड बोला डुकर मनू कहा पर है परिकर को यह ऐसे नहीं बोलेगा यह कैसे बोलेगा मैं जानता हूँ गनी खान को भोन लगाओ हलो खान हाँ बोल गनी हाँ डिसूजा की बेटी अल्टीशा तो मेरे साथ ही है अल्टीशा नहीं लिटीशा ओ लिटीशा है भाई लिटीशा तुमारे डैडी लाइन पर हैं ज़रा हाई बोल दो हाई डैडी हाई ार बेटी तुमे और आइस क्रीम चाहिए एक और इसकी लड़की भी इसके जैसी चालाख है इसने तो कभी ही से आईस-क्रीम खिलाई ही नहीं भाई एक और आईस-क्रीम देना तो अब बता, इतनी सारी आईस-क्रीम का पैसा कॉन देगा जल्दी बता, बहुत देर होगे इसके साथ, काँ फैक नहीं से, और पांच शे बना की रखो, इसकी तो प्लीज सर, मेरे बेटी को कुछ बत करिए, मैं बता था हूँ शेट्टी साब के कहने पे अपने आपके भाई को मारा बाद में आपके भाई को शेट्टी साब को सौप दिया, अब उन्होंने क्या किया होगा, मुझे नहीं पता यह है शेट्टी, यह है इसकी फैमिली, और यह इसकी बेटी, आर्या शेट्टी गुद मॉर्निंग साब, एक पुलिस वाल आपका इंतिजार कर रहा है यह शेट्टी अपने आप में सरकार है, सरकार हो या पुलिस हो, इसका नाम सुनते ही गुंडे भी पीछे अट जाते, शेट्टी से कोई भी नहीं टेक रहा था यस, मिस्टर आफिसर, आज कल ड्रक्स वालों को छोड़कर मेरा पीछा कर रहे हो इसका कारण भी तो आप ही है, क्यों जूट बोलनो डी जी पी प्रताब के रेलेटिव लड़के और लड़की पर आपने कल अटाइक करवाया उसके बाद उसे किड्नाप कर लिया, इन सब की बीछे आपका ही हाथ है, मेरी इंफरमेशन पकीए है फिर जिसने भी तुम्हें इंफरमेशन दिये, उसी से पूछो वो कहा है, और जाकर उसकी जान बचाओ, अपना टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हो शट्टी के साथ मुकाबला करना हमारे बस की बात नहीं है सची भाई वो चाहे कितना भी बड़ा आद्मी क्यों नहों, लेकिन मुझे मेरा भाई वापस चाहिए पुलिस डिपार्टमेंट से अगर आपको कोई टेप देता है, तो हर पुलिस वाले को आपने नौकर समझ लिया है किस चीज की गर्मी हैं आपको, पता है मुझे मेरे आद्मी तुम्हारे बीच में भी हैं वेदान्ता, इसलिए ये गर्मी मुझे मत दिखाना मिस्टर वेदान्ता, पुरी पुलिस डिपार्टमेंट भी कोशिश करे, तो भी वो लड़का नहीं मिलने वाला है हमें एडबिन मोजस की मदल लेनी पड़ेगी भाई? मुझे इसके लिए किसी की मदद नहीं चाहिए, मैं अपने भाई को बचा सकता हूँ जिसे हम बहुत प्यार करते हैं उसे उठा लें तो आर्या शेटी? यह कामका नहीं है हाँ, करेक्ट हाँ, करेक्ट हाँ, करेक्ट हाँ, हाँ मच? वन टुनिफर रुपी सर, इस कपुर के डिपे का? इतना महिंगा काई के लिए? वाण टशाब के रखना ऊड़ जाए का? हाँ, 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 वाण हाँ, हाँ, अड़े बाप्रे, हाँ, पुटले के माफिक खड़ है डादी कैसे कैसे बॉडिगार्ट्स रख दिये हैं आपने इडियेट्स मॉल में वाचेस चुरा के मेरा नाम खराब कर दिया यह किसका फोन है यह फोन तो मेरा नहीं है हलो मैम साब डिसुजा बोल रहा हूं मैं फोन कर रहा हूं शेट्टी साब फोन नहीं उठा रहे अगर आप उनके पास है तो उनसे बात करा दो ना प्लीज डादी डिसुजा हीर हलो सर प्रॉलम ज़्यादा बढ़ी है इसलिए आपको फोन करना पड़ा आर्या मैडम को मुझे लगता है किसे सेफ जगे पे छुपाना पड़ेगा पता चला है कि वो लोग फिल्डिंग कर रहा है डिसुजा तू अभी मेरे पास आजा और अपने लोगों को लाना क्या हूँ रड़ी कुछ नहीं बेटी तुम्हें कहीं जाना है तैयार हो जाओ हेलो सर हेलो मेडम तुम्हें डोंट वरी मैंने आपके बैग में फोन डाला था डिसुजा के कहने पर आपटा लाओ डिसुजा कार को तुही ड्राइब करेगा ओके सर मुझे और किसी पर भारुसा नहीं है जीप में तुम्हारे साथ एक ही आदमी होना चाहिए सिधा एरपोर्ट जाओ मैंने सब कुछ एरेंज कर दिया है एरपोर्ट पहुंचते ही फोन करना जाओ एचालो डाड़ी ओके बेटा यह लोग सब सम्हाल लेंगे यूल बी सेफ दरने की कोई बात में है हैपी जरने थांक्यू डाड़ी बाई सी यू आरिया शेटी का फोन अरे डिसुजा गाड़ी वापस घर पे लो मेरा फोन नहीं दिख रहा है फोन तो शेटी साब ने निकाल लिया मेम साब वो लोग ट्रैक कर सकते है ना अरे शेटी तुझे कब का बोला था की फोन आफ कर आफ कर आफ कर मत्तु भाई इसे भी बांद के रखो मैं जब तक नहीं बोलूगा छोड़ना नहीं तो शेट्टी का बिट्टी कहा बाहर परिकर और गणी उसके साथ वे शाबाश अब शेट्टी हमारे रस्ते पे आ जाएगा तुमने जैसे काम मैंने कर दिया अब मेरे बिट्टी को छोड़ दो अपने जैसा समझ के रखे लाए क्या कब की घर पहुंच गई है ममे मेरा बच्चा अब मные कोई मन नहीं नहीं और इसे मेरे दिया यह है मेरे सिंगपूर जाने का कोई मन नहीं बाहँ है जे तो चा出 कि मेरा इख भूंट rookie का इसा प्रेंटतों वे तो अटो ब्रूमने का दिल्क अवा तो चल जाएगी, तो चल जाएगी, अरे गाड़ी में बैठो, बिग बृतर आरहा है, हलो मिम साब, मैं हूँ खान, दिसुजा की जगह पे शट्टी साब ने मुझे रखा है, तेंक यू, बैठिये, हलो शट्टी साब, अरे, कोई हमरे पीछे कर रहा है, मैंनम आप डरिये मर, वो रेसिंग करना चाहते है, हुआ है। झाल कहते हैं झाल बटो कि और फा कि अढुआ हो एक खिरने डानटे कि और आंग उल्च Human कि ़िंगा इंगा ऑग जा में जे हुआड़ कि अए टाए B Tool झाल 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 हुआ है। ह Bureau वो ूנה हुआ वो ुआ थिए पर अप हुआ है है व्यक्ष है ग्रुट दुली में अन्यूज के भी रहता है PRO जल्दी कुछ करना तेरी तो अबे दो मिलिट रूप मैं कुछ करने की कोशिश कर रहा हूँ हाँ लगा शटी साब शटी साब मेम साब बात करना चाहती है हेलो डाड़ी इनका बिग ब्रो थो ना सुपर्ब है एक पजेरों में इतने सारे लोग मुझे किड़नाप करने आये थे बट ही फेस दिप आल अलोन डाड़ी अब में सिंगपूर नहीं जाओंगी मैंने इन लोगों से बात कर ली है मेरे पसंद की जगह जाने के लिए ये सब लोग तयार हो गए है प्लीज डाड़ी प्लीज ओके बेटा ये लोग सब समाल लेंगे यूल बी सेफ दरने की कोई बात नहीं है थैंक यू डाड़ी लव यू लव यू टू क्या बात है अब मैं सेंगपन नहीं जाओंगी जहां मेना दिल करें वहां लेके चलो डैडी ने बोला है ऐसा बोले क्या हातो आरे शुल्ति पी तु शकरता है जो शेटि साब ने बोला वही यह बता रही है जितना बोला है उतना कर ओके ऐसी बात है था ठीक है चलिए ब्लडी चीट शटी साथ मूँ बंद रख अबना मेरी बेटी को इनके हाथों में सौब देने के बाद तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे मूँ दिखाने की इन लोग ने मेरे बेटी को किट्नियप कर लिया था अब आप ही बताओ मैं क्या करता ये भी उनके साथ है आखिर कौन है ये साब मैं सब का बंदा हूँ इसलिए मीडियेटर बना कर आपके पास भेजा है शट आप एडियेट मुझे तुझ जैसे मीडियेटर की जरूत नहीं बिखारी मुझे अपनी बेटी को कैसे बचाना है ये मैं अच्छी से जानता हूँ मुझे मुझे मैं सखाओ नभर डॉंट अनडरिस्टिमेट हिम हां और ये उसने ये भेजा है साब को दिखाने के लिए है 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 हई है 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 हाई डादी मैं इन लोगों के साथ बहुत खुश हूँ आपने जो इनका विग्डरो भेजा है जो लोग मुझे किड्नाप करने के लिए आये थे ना, उनको इनोंने अकेले ही मार गिराया, कोई भी मुझे छू तक नहीं पाया, थांक यू डादी, आपकी वज़स से मैं अपनी फेवरेट जगह घूम रही हूँ, थांक यू सो मच, कितना अच्छा है ना, अच्छाने लगा दिल पे ऐसा कोई, मैं रहने लगी उन, खोई, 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 दिल नेल कहां क्या, कुछ तो सुन्दो, दिल में मेरे क्या, कुछ तो बुझो, ना सुक है दिल मेरा, ना है कोई गम, चाहू मिल जाए अब कोई कर दे करम, दिल को दिल से मिलना आही है, देखो देखो, कैसा जादो चला, है तेरा मुझ पर, कुछ तो समझो, सत्रंगी सपनों में, खोड़ा हाद, बाते है तेरी, पर मैं हूँ, शाम्य, इन नैनों के इशारे, कुछ तो समझो, ये जोका उठा है, कैसा हौले हौले, खुश्ब हवाओं में, बह चली है, आओ, आओ, जी जुमते, इसमें खो जाओ, आहो रही हूँ, मैं क्यूँ, खुद ला पता, देखो, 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 कैसा जादू चला, है तेरा मुझ पर, कुछ तो समझो, बादल में तारों का जूला बनाओं, तुम उसमें आके जूलना, मेरी सांसे सांसों में तेरी उग रही है, प्रेम की माला मेरी पहनना, जागे है सपने आखों में मेरी, सुखी नदी में जैसे जहर न गिरे, दिल मेरा जोरों से कह रहा, तुभी सुखी देखों, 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 कैसा जादू चला, है तेरा मुझ पर, कुछ तो समझो, देखों, कैसा जादू चला, है तेरा मुझ पर, कुछ तो समझो, जादू खस जादू कर दो एक फिर दो एकार झाल कर वा दो एकार नाई। कर दो को... यह झाल डाड़ी बेटी को देख सेफ है और इसकी हालत हाँ आए इससे चलि यह शेट्टी सा आपको लेने के लिए आएं बाया हुआ हुआ है हालो परिकर सेफ से पहुँच गया ना अल सेफ सची भाई मानू को लिगर के हॉस्पिटल गए वेलकम ओके भाई भाई हाई परिकर भाई अल से अल से पाई रच्णा उठाँ। अल से लेटी राओ अल से जर्मत नहीं यह रहाओ सुई इड़ हमें थोड़ी देर इन्हें आके लिए छोड़ देना चाहिए शेट्टी की बेटी यहां क्या करने आ रही है यार ये भुके लेकर के यहां क्या करने आई पता नहीं इसको कोई काम है यहां क्या काम है बोल रही थी रजनी से मिलना चाहती है अब रजनी से क्या काम पढ़ गया उसको अब सच्ची भाई को इसका नाम याद तो है ना कि शैनल प profit T覺ब कि शैनल को स्फ skirtप कर्व शैनल के लिए अर्य। सब हें कि कूद रह सै मि तो नमस्टा और ये मेरी साथ नहीं तो सच्ज ऑई के साथ अग्योपा Tibi यह आर्या शिट्टी है सच्ची भाई की फ्रेंड है आर्या शिट्टी सच्ची भाई की फ्रेंड है आर्या शिट्टी वो आर्या शिट्टी रजनी से एक बार मिलना चाहती है हाँ जाओ मिल्लो आर्या शिट्टी आरिया शिट्टी आ रहा हूं न? हलो? हाई मैं आरिया शिट्टी हूं टाड़ी की तरफ से माफी मांगने आई हूं माफी मांगने आई है या तू या तेरे बाप ने ये देखने के लिए बेजा है कि हम लोग जिन्दा है या मर गए मेरे इस भाई की वज़े से तू जिन्दा खड़ी है वरना यही इसके बगल में तू पड़ी होती तेरे बाप के कहने पर उन गुंडों ने हम दोनों की ये हालत कर दिये तेरी भी यही हालत होनी चाहिए हिम्मत कैसे होई तेरी यहां आने की बनो जितना रोना है रो जे जो तेरे आस्तो है ये तरे बाप के फुरे कर्मों की सजा है तुम लगों कैसे देए छोड़ूँगा मेले हाथ उमरोगे ये एक हॉस्पिटल है बहेव योसेफ I'm sorry सर शेटी की बेटी को अगवा करने वाला आदमी मैल आप मुझे पकड़ लीजे अब मुझे किसे पकड़ना है ये तू मुझे सिखाएगा चला हाद या से विदार्ता इने का स्टड़ी में लेने के लिए शेटी ने तुमसे कोई शिकायत की है क्या नो सर फिर इतनी गर्मिक इसलिए है सर वो आप भी जानते है इन सब के पीछे रग माफिया का हाथ है इन तीनों लोगों का एड्मिन मोजिस के साथ कनेक्शन है सनी लॉक अब रदर मनु भी इनके धंदे में इन्वाल्वड है इसी वज़़े से शेटी ने मनु को अगवा किया उसके जरीए वो एड्मिन मोजिस तक पहुँचना चाहता है एड्मिन मोजिस को पकड़ने का काम हमारा है शेटी का तो नहीं है ना इन लोगों के खिलाफ किसे ने कंप्लिन नहीं की इसलिए जबानत दे रहा हूँ अब लोग चलिए आईए लोग जा शेटी और उसकी बेटी को अगर कुछ हुआ भी न तो कभी बाहर की दुनिया नहीं देख पाएगा डून्ट माइंड इट पता है बाहर की दुनिया से ज़्यादा मैं अंदर की दुनिया जी कराया हूँ इसलिए डराने की कोशिश मत करना इससे स्कूल के बच्चे डरते होंगे सर डून्ट माइंड इट मुझे सिर्फ रजनी से मिलना है वो तुमचे नहीं मिलेगी मनु तुम जाओ उससे मिले बेगार मैं नहीं जाओगा मनु अभी तक जो हुआ सो हुआ मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी वज़े से उसे अपकोई प्रावल्म हो हुआ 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 बंद करो पुलिस को फोन लगाओ यहाँ तो कोई फोन नहीं उठाँ डड़ी मेरी मोबाईल से वेदानता को फोन लगाओ इसको फोन स्विच्छ तॉफ है हेलो हेलो आर्या बोल रही हो अब हमला हुआ है किसी ने डैडी को शूट कर दिया है हमने अपने आपको एक अमने में बंद कर लिया है प्लीज सची प्लीज कम फास्ट पहले रोना बंद करो और चुप चाप किसी सेफ जगे पर चली जाओ और उसके बाद पावर आप कर देना परिकर शेटी के घर पे किसी ने हमला कर दिया मुझे लगता है मनु भी हमला करने वारों के साथ ही है हमें चल के उसे रोकना होगा अरे सुनों जल्दी करो मनु ने शेटी के घर पे जाकर हमला कर दिया यह शेटी आपन का पीछा नहीं छोड़ने वाला है यहां बेटी डादी डैटी क्वाल के तो कoa का यृजए क्वाल के वाल वाल ग्वाल ठाह क vers पने करादे यॉल बहुप स्वस्वित अरे अजल अल प्लड़र प्लूटर उन्हाचा को फिन खिन करें प्लूफ। वह प्राद भूख अज प्राद प्राद ब्राद जगार्ट प्राद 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 अंग एपले कि दिया इने को जो एंब आधा नंगिशा कि भी प्रेंधा सची लाइक जला दो हह भzejल भजजे अपलेắt rays इनको होस्पिटल ले जाना होगा ओके ओके पुलिस के आने के पहले तू आ गया सबोत मिटा के हिरो बनने का बहुत फितुर चड़ा है तुझे यह आप क्या कह रहे है यू शड़ाब इडियट मैं तो कान के नीचे दूगा किस लिए कान के नीचे दोगे पुलिस का काम होता है हमारी सेफटी का पर पुलिस ने तो फोन ही नी उठाया डाड़ी ने बुला उनके मुबल में विदानता का नंबर है उसे फोन लगाओ आपका फोन स्विश्ट ओफ था सॉरी आ रहे है आज मेरे फोन की बैटरी ओफ होगे दी अच्छा सुनिया आप लोग स्टेशन में जितने लोग भी ड्यूटी पर हैं कल सभी लोगों को बोलो कि मुझसे आकर मिले दैट्स माइ ओडर गॉर्ट इट साची थैंक यू थैंक यू सो मच तुम लोगों के साथ कौन को न आये था हम अकेले थे सर कोई भी एक दूसरे को नहीं जानता जितने लोगों को बुलाया गया सब लोग अलग-अलग स्टेट से आये हैं जोड मत बोल परिकर छोड़ दो से इसे कुछ मत करना तो इसे पुलिस को दे देते नहीं क्योंकि फिर ऐसा लगेगा कि मनु भी इन लोगों के साथ मिला हुआ है पुलिस वाले तंग करें वो मनु के उपर शक कर रहा था रात को ही यहां आधम का मनु को देखने के लिए देख लिया कि मनु अंदर सोया हुआ था उसे भरोसा तो नहीं हो रहा था लेकिन देखके चला गया हलो हलो सची मुझे एक इंपोर्टन बात करनी थी हॉस्पिटल में आ सकते हो क्या अभी मैं हॉस्पिटल में इंतजार करूंगी हॉस्पिटल किसलिया आना है फोन पर बता दो मैं फोन पर नहीं बताऊंगी सामने ही बताऊंगी हां फोर ओक्लॉक हॉस्पिटल की कैंटी में मिलते हैं ओके शाप फोर ओक्लॉक आना बाइग अर्या शेट्टी सची भाई के साथ जो रिष्टान इभार ही उसे कहते है स्टॉक अप रिबी अपन को पता के उनी चला का मतलब यहीं प्यार यह स्टॉक अप रཏन तब होता है जब होस्टेज को अपने किडिनेपर से प्यार हो जाता है मुझे तो लगता हुवा बदल चुकी है। बदल चुकी है ना? ओके। बस कर यार, सची भाई, इसे काटना होगा। काटना है या जोडना है? यह सची भाई-फेसला करेंगे। सच्ची भाई जानते हैं एक लड़की का दिल तोड़ना बहुत बड़ा पाप होता है तो इनकी जिन्दिकी क्यों उजाड़ना चाता है अरे उजाड़ तो तू रहा है सही उमर में लड़की नहीं मिली इसका मतलब समझता है सच्ची भाई आज जो आरिया शिट्टी आरी है ना प्यार की बात करने के लिए इस कुरसी पर बैठेगी और आखों में देखते हुए अपने दिल की बात आपको बताएगी तब आपको भी उसकी आखों में देखके बोलना है I love you मुझसे इसब नहीं होने वाला सच्ची भाई एक तुम सही जा रहे है ओ मतलब कोई फाइदा नहीं है सच्ची भाई वो लड़की आ रही है सच्ची भाई सुनो आरे शिट्टी यहीं आकर बैठेगी संभाल लेना सच्ची भाई उसकी आखों में देखके बोलना मुझसे नहीं का बताया ना एक बार कोशिस तो करके देखो तेरे के लगता कुछ नहीं होने वाला तुम भी ररते हो क्या? उन लोगों ने तो बला था यहां आकर बैठोगी कौन में? नहीं नहीं मैं वहां क्यों बैठ गए मुझे ऐसे लड़कियों से बात करने की आदत नहीं है और वैसे भी मैंने तुम्हें आगवा किया था ताकि अपने छोटे भाई को बचा सको इसके बाद अगर तुम्हें कुछ हुआ तो इसका इलजाम मनु पर ही लगेगा सिर्फ इसले मैं तुम्हें बचाने आया मैं भी तुमसे मनु के बारे में कुछ बात करने आई हूँ विदान्ता भेयात सुबह मुझसे मिलने आया था मनु के बारे में पूछ रहा था उसे लगता है हमला करने वालों में मनु का हाथ हो सकता है ये सच है लेकिन मैंने उसे कुछ नहीं बताया लेकिन विदान्ता को मुझे पर शक हो चुका है मनु का ये फोन मुझे मेरे घर पर ही मिला मैं जानती हूँ सच्छी अपने भाई से बहुत प्यार करता है और इसी लिए मैं ये फोन विदान्ता के हाथ में नहीं दे पाई बाई क्या हूँ सच्छी भाई भाईया मैं तुम वाश्रूम के अंदर था आपका मैं पता ही नहीं चला सुबह सुबह मैं सब के सामने तुमसे पूछना नहीं चाह रहा था रात को तुम कहां गए थे तुम कमरे में तो नहीं थे मैंने खुच जाकर दिखा था पुलिस जब तुम्हें ढूंडते हुए आई उसके पहले तुम आ गए थे रात को कहां गए थे बताओ उससे पहले मुझे आपसे एक सवाल पूछना है आप उस शेटी की बेटी को बचाने में दिल्चस्पी कूँ ले रहे हैं आखिर बात क्या है उससे नहीं तुम्हें बचाने के लिए वहाँ गया था क्या मुझे? आपके कहने का मतलब इन सब की वज़ा मैं हूँ तुम्हारा ये फोन मुझे उसके घर पे मिला तुम्हें है तुम्हें हूँ तुम्हें हुआ थरो राश्यां हुआ जरा वजह अल्चस्पी तुम्हें है सच्ची होस्पिटल में हमारी सुरक्षा के लिए लगे हुए फुलिस वाले दिख नहीं रहें डॉक्टर नर्स सब के सब गायब है लगता है कोई जान मुझ के ही सब कर रहा है रुको में आभी आता हूं क्या हो भाईया हां है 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 सच्ची भाई है उठाओ बोले सच्ची भाई कहा हो तुम लोग हॉस्पिटल में कुछ प्राब्लम हो गई जल्दी पहुंचना होगा मनु वो यहीं पर है मनु तो घर पर है तो वहां पुलिस संभाल लेगी हम लोग जाकर क्या करेंगे सच्ची भाई तुम लोग बात को समझते क्यों नहीं हो तुम लोगों की वजह से हम दोनों हॉस्पिटल में पहुंच गया आप उन्हें बचाना चाहते हो पुलिस के बारे में तुम उस्ते साथा नहीं जानते चलो जो कुछ तुम भूल रहे हो कि इसी ने तुमें छोड़वाया है लगता है मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई इन्हें जेल में इसर ने देना चाहिए था वही इनकी असली जगा है चुपकर भाया सॉरी विश्नु जब तक मैं वापस ना आउं यह घर से बाहर ने निकलना चाहिए ओके गाईस लिसन कैरफुली यू गाईस हाव तो मेक इट रिली फास्ट मुझे कोई गलती ने चाहिए गाईस कहा हो तुम लोग जल्दी आओ हलो का हूँ हम पहुच्चुके है कुछ लोग असी उ के सामने है जल्दी आओ अबॉर्ट दो मिशन निकलो यहां से जल्दी वो लोग हमें पकड़ ले उससे पहले निकल जाओ यहां से ख्विक वो लोग हुस्टर प्यारे कर दो कोई प्रॉब्लम है क्या डॉक्टर आपका नाम क्या है क्या डॉक्टर साब ड्यूटी के टाइम पर यहां सो रहे हो अपना नाम बदल लो स्लीपोलोजिस्ट हेलो सज्जी जल्दी से यहां आ सकते हो गया है इस डॉक्टर को कहीं जाने मत देना कोई भाना करें छोड़ना मत लिसन गाइज लिसन मैं तो क्या करों समझ में नहीं आ रहा है डॉक्टर परकाई के लिए हाँ चल्द शेटी पर जब जब हमला होता है वहां तू और तेरे ये क्रिमिनल फ्रेंड्स कैसे पहुँच जाते हैं तुम लोगों को पहले कैसे पता चल जाते हैं इनको यहां मैंने बुलाया है डूटी पर लगे इतने सारे पुलिस वाले कहां चले गए थे कौन घूर था उस समय डूटी पर कहां चले गए थे वी आईपी की डूटी में आदनी कम पढ़ गए थे, इसलिए वहाँ भीजना पड़ा, हमें लगा यहाँ क्या हो सकता है इडियट, फूल्स, यहाँ कोई प्रॉब्लम खड़ी हो जाती तो, तो फिर क्या जवाब देते सॉरी सर शाराप, अगर यह हरकत दोबारा की, तो डूटी से सस्पेंट कर दूँगा वो सादमी का क्या किया, कौन, वो डॉक्टर सच्ची बाय, आपने बोला था छोड़ना मत, हमने तो वही किया, लेकिन वो बेताल छोड़ा के लेके गया वो डॉक्टर हो इनी सकता, excuse me, yes, दॉक्टर पवन कुमार अभे द्यूटी पर है क्या, नहीं, डॉक्टर पवन कुमार डे ड्यूटी पर नहीं, नाइज ड्यूटी पर रहते हैं, डॉक्टर का सर्विस रिकॉर्ड दिखा सकती है, यह तो हस्पिटल रूल के खिलाफ है, स क्राइमेंड नार्कोटिक सेल के स्पेशल आफिसर है हां स्वारी दिखाओ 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 अब कॉंस्टिबल्स कम फस्ट हम लोग कॉंस्टिबल्स थेंक यू ओके गाड़ी साइड में रोपना मुझे यहीं उतरना है भया भया… भया जाले माफिय माग इन्से बाइया… आप एफिय। चल माफिय मांग इन्से भया… आप एफिय। मरने से पहले माने रोते हुए हम दोनों को आपके बारे में बुला था कि याद रखना बच्चो जब भी भाया जेल से चूटके आएंगे तो उन्हें किसी भी तरह की कोई तकलीफ ना होने पाए और इसलिए इसने आपको बाहर निकलने के लिए अपनी इड़ी चूटी का जोर लगा दिया लेकिन हाज आपका दिल दुखाई दिया उस दिन रात को मैं रजनी से मिलने उसके घर गया था उसके घर वाले मुझे उससे मिलने नहीं देते इसलिए किसी को भी ना बताया रात को मिलने जाता हूँ लेकिन शेटी और उसकी बेटी को मारने में मेरा कोई हाथ नहीं है हम जिस लड़की से प्यार करते हैं उससे आधी रात को मिलने जाना ठीक नहीं सब को बता कर तुम दिन में उससे मिलने जाओ पपू दरवाजा खोलो रजनी तुम्हारा मूह नहीं देखना चाहती तुम्हें बताया था ना कौन है बेटी मैं 16 साल की उमर में दुलोगों को मार कर जेल की सजा काट चुका हूं दो बार उमर कैद हो चुकी है इससे जदा जानना चाहेंगे मुझे हॉस्पिटल में एक आदमी ने धमकी दी थी कि आज के बाद मनू के साथ तुम्हें लड़की दिखनी ने चाहिए इसलिए मैं जल्दी से डिश्चार्ज करके ले आया बाद में वो आदमी हमारे घर भी आया था बोला अगर मनू यहां आया तो वो रजनी के साथ सारे घर को मार देगा बाद मेरा फोन उसके घर कैसे पहुचा मैं आप समझ गया यह देखिए उस दिन रजनी के फोन से पपू मेरा वीडियो बना रहा था यह देखिए जेल से चूटने के बाद आज पहली बार अच्छा काम किया है मनु से सब नाराज थे ना आज मैंने सब को अच्छी तरह समझा दिया मनु का फोन शिटी के घर कैसे पहुचा अब मैं समझ गया हूँ रजनी और मनु तो खुश है ना क्या लग रहा है कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना वो लोग इधर बाहरी है सब बहुत खुश लग रहे हैं डॉक्टर गाड़ी निकालो और चुप चाप पिछे बैठ जाओ अबे चाबी निकाल डॉक्टर बोल रहा हूं ना चुप चाप अंदर बैठ जाओ अबे चाबी ते बोला ना चाबी दर लो पिठाव रहे इसको अला गेट कॉल एचल बैठ वालतू का टाइम पास सुवर कहीं के अब बस आप ही कुछ कर सकती है थोड़ा कॉंसेंट्रेट कीजिए दी प्लीज गोविंद राज चन्नेई का रहने वाला है यह मेरे साथ जेल में ही था अभी अभी चूटा है अभी शेहर में कहां पर है इसका पता आपको लगाना होगा ढूंड तो लेंगे ना इसको क्या इसके बाप को भी ढूंड के निकालेगा डूंट परी डॉक्टर अपने वाइफ से वीडियो कॉल में बात कर बात कर बात करना बेचारी पूछ रही हम लोग कौन है जैसा बोल रहा हूं वैसा कर तब यह बचेगा बंदना देवर तुम मेरी चिंदा मत करना फोन कट करो कोई बात में मजाग चल रहा है क्या हेलो डॉक्टर क्या करना है जलते बताओ मुझे बताता हूं लेकिन पहले फोन कट किये बिना स्टैंड पर रखो चाहे कुछ भी हो जाए हाथ स्टेरिंग विल से हटना नहीं चाहिए और ये कॉल भी डिस्करेक नहीं होना चाहिए और अगर ऐसा हुआ तो तुम जालती हो कि तुमारे पती के साथ क्या हो सकता है गाड़ी खुमाओ और वापिस हॉस्पिटल जाओ ओके ये फो ठाज बाइब को प्रोड़ी हो जईयो जाओ ऑघो झाँ प्राईब भी झाल जाँ भुमाँ ग्राजी टुमाँ अग्रोड़ी खुमाँ अग्रोड़ी खिला हो पाल प्रोड़ी खुमाँ चर्बेंखब शाय हुआ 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 है प्रीको Миोण अो कुशना करें हुआ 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 झाप चाप लुट में झाप और झाप लुट झाप अ झाप । जाप डॉक्टर, अब हॉस्पिटल के अंदर जाओ और आईसियू पहुँचने तक किसी से बात मत करना आईसियू के अंदर जाने के बाद तुम सब को बाहर भेज़ दोगी गो गित दस्कैन रिपोर्ट अब क्यामरा के सामने से हिलना मत अब जाओ और ये सेटिव पेशन्ट में इंजट कर दो जब तक इसकी हाट और पल्स रेट बनना हो तुम यहां से हिलोगी नहीं डॉक्टर यूल हाव तुस्टे आउन यूल जिसने तुझे भेजा वो एडविन मोजेस कहां पर है बता दे एडविन मोजेस का मैं सिफ नाम जानता हूं वो कौन है किदर है उसके बारे में मैं कुछ नहीं जानता मेरे दोस्त ने उससे मदद मांगी इसलिए मैं बाहर निकल पाया उसने मेरी मदद किये ना इसलिए मैं बेवस की मदद कर रहा हूं मुझे जेल से चुड़ाने के लिए तुम लोगों ने किसी से साहता मागी दिक्या क्योंकि जब से मैं जेल से चुटाओ तब से ही ये सब कुछ चल रहा है इसलिए मैं सब कुछ पूछ रहा हूँ मुझे चुड़ाने के लिए तुम किस-किस से मिले मैं तो बहुत लोगों से मिला हूँ लेकिन कोई भी काम में नहीं आया एक दिन एक शक्स ने मुझे किसी का नंबर आके दिया उसने बोला इस नंबर पर बात कर लो काम हो जाएगा उसके बाद ही आप रिलीज हो पाए उसके बदले तुम्हें क्या करने को कहा? पुलीस हेटकॉर्टर्स के दिवार पे कुछ लिखने को कहा था हैल इस एमटी ओल्ड डेविल्स के उपर शेक्सपेर के कोई कहावत है मैं बस इतना ही जानता हूँ मनू तुम्हारे पास उसका नंबर तो होगा? हाँ यह रहा नंबर अरे यह नंबर तो मुद्टू का है तो इसके पीछे इसका हाथ है नए एडविन मोजस एडविन मोजस कौन है मुद्टू बताएगा वाव सच्ची वाड़ सप्राइज मुझे शेटी साब से मिलना है मिलने की इजाज़त चाहिए इसमें मेरी इजाज़त क्यों चाहिए जब जाहो चले आओ सची तुम कब आने वाले हो इवनिंग में ओके इवनिंग में मिलते हैं सची भाई आर्या शेटी से आज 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 मिलने जाएंगे आर्या शेटी से नहीं शेटी साब से ओ बात तो ये की है न नहीं चब करना मैं तो सेटिंग करा आ रहा था बैठिए आप किस लिए मुझसे मिलना चाहते थे आखिर कौन है ये एडविन मोजिस आपको मारने के लिए क्यों तुला है एडविन मोजिस और मेरे बीच की दुश्मनी मेरे एक लोते बेटे के वज़ा से शुरू हुई बेटी मेरा बेटा डॉक्टर अरुन शेटी ड्रक्स के खिलाफ लड़ाई लड़ता था इसलिए अपने आप ही वो एडविन मोजिस का दुश्मन बन गया और उसके हाथों मारा गया और उसके जाने के बाद एडविन मोजिस की तबाही मेरा लक्ष था फेदानता आइपियस के साथ मिलकर मैंने उसे बहुत नुक्सान पहुचाया पर वो कभी हाथ नहीं लगा लेकिन एक तिन उसका करोडो रूपियों का ड्रक से भरा कंटेनर मेरे हाथ लग गया मुझे मालूम था कि उसे ढूंटा हुआ एक नएक दिन वो जरूर आएगा लेकिन जानते हो मेरे प्लान को किस ने बिगाड़ा? आपके छोटे भाई ने कमिशनर ओफिस के दिवार पर उसने उनके लिए बकवास लिखी ये बात मुझे मेरे लोगों ने बताई मुझे लगा उसके पास मोजेस की इन्फॉर्मेशन है उसे उठाने से शायद मुझे कोई टिप मिल जाए इसलिए मैंने उसका किड्नैप करवा लिया मेरा प्लान था कि एडविन मोजेस से बारगेनिंग करूँगा पर आपने मेरा प्लान चौपट कर दिया उसके कहो कि वो अपने छोटे भाई को यहां से ले कर जाए मुझे मेरी बेटी वापस चाहिए बात सिर्फ लड़के को वापस करने की नहीं है साब तो फिर कुछ दिन पहले एडविन मोजेस का जो ड्रग कंटेनर तुमने चीना उसको भी वापस करो उसके कहने के बाद बिना सोचे वो कंटेनर मन्नू के साथ मुझे के बास भेजना पड़ा मुझे उनसे मिला हुआ था सिर्फ इसकी वज़े से एडविन मोजेस को फकड़ने का मेरा आखरी मौका भी मेरा हाथ से चला गया मैंने विदानता को सब कुछ पता दिया और उसने मुझे के ठिकाने पर रेड मारी पर बोला कि थोड़ा सा ही ड्रग्स मिला और कंटेनर उसे वहां नहीं मिला पुलिस भी कंटेनर ढूण रही है विदानता अब भी आप पर शक कर रहा है समल के रहीगा एडविन मोजेस का नाम लेकर कहता है आप और आपके दोस्त मुत्तु के साथ ये खेल खेल रहे थे और अब मेरे पास वो कंटेनर नहीं है ये बात जानने के बाद एडविन मोजेस मुझे मारना चाहता है और वो भी आपकी सहायता लेकर आपको धमकी दिया आपके उपर दबाव बनाया गया कि कैसे भी प्रेशर में आकर आप वो कंटेनर बाहर निकाले अब आपके पीछे सिर्फ एडविन मोजेस ही नहीं है विदानता भी है उन्हें टिप कौन देता है आपके साथ रहने वाले आपकी लोग उन्हें मालुम होए बिना ये काम हो ही नहीं सकता है बिस्निस में मेरे पिता जी ने एक काम की सीख दी थी आख मून कर किसी पे भरुसा मत करो बड़े से बड़े कारोबारी का अंद उसके खास आदमी के गद्दारी के कारण ही होता है दूआ करो दुश्मनों से तो आप समल सकते हो लेकिन दोस्तों के वार से भगवान ही आपको बचा सकता है अब सची तानन को कुछ ना हो मैं अपने भगवान से प्राथना करूँगा मेरा दिल कहता है कि भगवान मेरी बात सुन लेंगे अरे सची भाई सची भाई आप यहां क्या कर रहे है भाई आप उपर क्यों नहीं आए किसका फोन था अरे कुछ ने वो मार्केटिंग वालो का था ला मुझे दिखा क्या सची भाई आपको मुझे पर विश्वास नहीं है विश्वास नहीं है चल दिखा ला मैंने दिखाऊंगा वो डॉनो दिखा, सच्छी भई, सच्छी भई, सच्छी भई, भाई आप इतने जिप क्यों करें हैं, हमने आज तक कुछ छुपाया है क्या आपसे, छुप कर तो, अरे कर, पे चल, भग, विश्णू और मनु से कहीं ज्यादा, मैंने तुम लोगों पर भरोसा किया, और तुम लोगों ने एडविन मोजिस के साथ मिलकर, पीछे से वार किया, सच्ची भाई, मैंने इनके पैर पकड़े थे कि प्लीज ऐसा मत करो, सच्ची भाई को पता चलेगा तो क्या सूचेंगे, तब ये दोनों बोलने लगे कि थोड़े पैसे मिल जाएंगे, तो हम सच्ची भाई को समझा लेंगे, अब पीछी से वार किया सुनके, दिल को चैन मिल गया क्या, अब समझा लो, पहले हमें इसके बारे में कुछ नहीं पता था सच्ची भाई, आर्या शेट्टी को छोड़ाने से कुछ दिन पहले ही, मुत्तु ने हम सबसे ये बोला, मुन्नो की साथ-साथ, शेट्टी से ये डील हुई थी, कि एडविन मोजिस का ड्रक्स एक कंटेनर में भर के शेट्टी वापस कर देगा, हम लालच में आगे थे सची भाई, मुत्तु ने हमें धोखा दे दिया, कंटेनर कहीं और चुपा दिया, इस बीच जब उनकी डील हो रही थी, तब वो एडविन मोजिस के पास पहुँच नहीं पाया, और मुत्तु को प सब भी हमारा कोई रिष्टा नहीं था, अब तो मुत्तु भी मर गया, यह सच बोल रहा है सची भाई, मुत्तु के मरने के बाद वो हमें लगातार फोन कर रहा है, सची भाई हम परिशान हो गया उससे, हमने कभी भी आपको धोखा नहीं दिया भाई, हम सच में आपको अप मुत्तु कर दो उस दिन मनु को लाने के लिए हम लोगों ने एक लौरी मगाई थी, उसी दिन मुझे शक हो गया था, इसी लिए मैंने मुत्तु का पीछा किया, और उस लौरी की तलाशी ली, उस लौरी में करोणों की कीमत के ड्रक्स थे, मेरा शक सही निकला, मुझे लगा ये मामला एडविन मोजेज और शेटी के बीच का ही होगा, तब तक मेरा शक तुम लोगों पर नहीं था, कुछ भी हो, मैं जानता था, एक नेक दिन एडविन मोजेज इसके लिए बाहर निकले गाई, और इसलिए मैंने मुत्तु की लौरी को दूसरी लौरी से बदल दिया, एडविन मोजेज ने इस फोन पर दुबारा फोन किया था, उसे पता है कि कंटेनर मेरे पास है, मुत्तु ने जितना पैसा मागा था उतने पैसे लेकर मैंने उसे यहां बुलाया है, वो जरूर आएगा, लेकिन पैसे क्यों मांगे, अगर पैसे नहीं मांगे, तो उसे हम पर शक हो जाएगा, वो इसे ट्रैप समझ कर, कभी नहीं आएगा, अड़ो, अप दो नहीं आएगा, नहीं मांगे सो हो जाएगा, तो क्तु लाएगा, तो झाले कर नहीं मंगे से लुण वो जाएगा. एई फटाए विसे पूर बॉइ बॉइ hmmm आद्प्र दुटन अमत्स को चुटना मत्स को रह पर बार्ज़स, प्राज१न वो प्राज़ मरेखने कि रहा है और बार मेरा इसना हम एला में पार एला कि पार एला में वोड़ से कि रहा है वोड़ से घ्थारी मेल कर warsक नह रहा है झाल प्रकुचे लिय riff कता है इए है अपरो बपस्ट वह अअ अध आ π CMM अवक Blues कर दो कर दो वाओ कि अपढ़ रिए एक या जा कि अजय को अपार अवा कि अजय को बाझती अजय को एक अजय को अपार आजय को अजय है जा है wreck प्रुख allुख ४प प्रुख पुण आप अरुख कर फूर कर दोच हैं.... आः। बप्रून अगर इन्हें अरेस्ट करके कोट में पहुचाता तो भी कोई सजा नहीं मिलती पैसे और पावर से वकील बाहर निकाल लेता और दुबारा यही धंदा करते क्रिमिनल्स कोोग्मार्ना, वकल्सक्रा हो अन्धा तो क्या ज정이 miten मिलतीakt क्रिमिंदी आपकी अनियाल कैसे वकील अन्धा तावत्करण गा सता बाता का तक पूल मिलती आफ्या है है कान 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 उठना कान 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 सच्छी भाई परिक कर सच्छी भाई सच्छी भाई माफ कर दो बहुत बड़ी गलती हो गई परिकर सच्छी भाई देर हो गई अब कुछ नहीं हो सकता सजा मिली है हम भाई का साथ देना दोस्त दोस्त तुझे लगा में तुने उस ड्रग डीलर को मार कर अपना एक सामराज्य खड़ा किया एडविन मोजिस का जूटा नाम इस्तिमाल किया यह तेरा सिर्फ अकेले का सामराज्य है अब इस खेल में तो खुद फसने वाला है तुने शेटी को मारने की तीन बार कोशिश की सारे ड्रग माफियास को अकेले मार देने वाला वेदानता है पियस एक एडविन मोजिस को कैसे नहीं मार पा रहा है इस बात ने मुझे तुझ पर शक करने के लिए मजबूर किया फिर बड़ी चालाकी से तुने इसे हास्पिटल से बच निकलने दिया और तब मुझे यकीन हो गया मेरे रिष्टदारों का इस्तिमाल करके तुने मुझे अपने रास्ते पर लाने की नाकाम कोशिश की तेरी मौत को तुने खुद बुलाया है वेदानता मेरे परिवार ने जितनी भी तकलीफें उठाई है उससे ज़्यादा तकलीफें मैं तुझे पहुचाऊंगा याद रखना बाहर ड्रक से भरा कंटेनर तुझे चाहिए न उसी के लिए तो आया है करोडों की कीमत की तेरी वो दौलत तेरे सामने ही आज जलके खाग हो जाएगी और तो अपनी आँखों से देखेगा अज सजगर प्रक साँचित सचिवए अज़ सच्छे मैं तेरी स्टाइल है ना च्रिमिनल को स्पॉट पे मारने की यह अच्छी पॉरसी है लेकिन ये मेरी पारिसी नहीं है जो मेरे लोगों को मारता है उसे मैं अपने हाथों से मारता हूँ सर शचीता नन का कॉल है सर आपने जो काम बोला था वो हो गया लेकिन सर एडविन मोजस को हम जिन्दा नहीं पकड़ पा है वेदानता आएपियस के हाथों आज वो मारा गया भले ही वो मारा गया पर हमारे लिए अच्छी खबर है लेकिन एक और बुरी खबर है सर एडविन मोजस की गोली से वेदानता सर भी मारे गया ओ सुसेड